नमस्कार दोस्तों, next9life देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे आज के इस खास प्रोग्राम में। महाराष्ट्र में लगातार लगातार सियासत गर्माती हुई दिखाई दे रही है। उद्धव गुट और शिंदे गुट दोनों एक दूसरे से भिड़ रहे हैं अपनी अपनी राजनीति, अपनी दावेदारी को मजबूत करने के लिए। जिस तरह से उद्धव ठाकरे शिवसेना को बचाने के लिए लगातार शिंदे पर, बीजेपी पर हमला बोलते रहे, निशाना साधते रहे, साथ ही जो बागी विधायक हैं उन्हें समझाने की कोशिश करते रहे, लेकिन सभी कोशिशें जब नाकाम हो गई तो उद्धव ठाकरे ने दरवाजा खटखटाया सुप्रीम कोर्ट का, और सुप्रीम कोर्ट का आज फैसला भी होना है उन तिरपन बागी विधायकों की योग्यता पर। लेकिन इस बीच अब यहां पर बीजेपी और शिंदे ने उद्धव ठाकरे को एक बड़ा झटका दे दिया है। जी हां, आपको बता दें कि जहां एक और सुप्रीम कोर्ट आज उद्धव ठाकरे की याचिका पर फैसला सुनाने वाला था, लेकिन इस बीच शिंदे ने उद्धव ठाकरे और उनके गुट के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दर्ज कर दी है, जिसके बाद अब यहां पर उद्धव ठाकरे की मुश्किलें और ज्यादा बढ़ गई हैं। आज के इस प्रोग्राम में इसी पर चर्चा करेंगे कि आखिरकार क्या महाराष्ट्र में बीजेपी और शिवसेना इतनी ज्यादा कमजोर हो गई है कि अपनी पार्टियों को बचाने के लिए उन्हें सुप्रीम कोर्ट का सहारा लेना पड़ रहा है। चर्चा के लिए मेरे साथ मौजूद है साक्षी। साक्षी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। साक्षी, जिस तरह से लगातार देखा जा रहा है कि महाराष्ट्र में बीजेपी और शिवसेना दोनों ही इतनी मजबूत पार्टियां हैं, ना नेताओं की कमी है ना रणनीति की कमी है, लेकिन आखिरकार क्या वजह है कि अब दोनों पार्टियां सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटा रही हैं अपनी पार्टियों को बचाने के लिए?
बिल्कुल, कहीं ना कहीं जिस तरह से पार्टियों के लिए अब एक ऑप्शन सिर्फ सुप्रीम कोर्ट बचा है और वहीं जाकर कहीं ना कहीं एक छोटे से छोटे फैसले जो है आप देखिए कि वहीं जाकर हो रहे हैं, चाहे वो शिवसेना को लेकर हो, एकनाथ शिंदे को लेकर हो। और इस वक्त जिस तरह से शिवसेना पर पूरी तरीके से गाज गिर गई है, उनके पास कोई ऑप्शन नहीं बचा है, हर किसी चीज के लिए उन्हें सुप्रीम कोर्ट का सहारा लेना पड़ रहा है। और वहीं आप, आप देखिए शिंदे भी चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन जिस तरह से शिवसेना से संजय राउत फंसते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिस तरह से शिवसेना से अब संजय राउत पर जो है कोई ऑप्शन नहीं बचा या उद्धव पर कोई ऑप्शन नहीं बचा कि कुछ ऐसा करें या उनको जो है किसी चीज से बचाए, क्योंकि जो पार्टियां हैं दोनों स्ट्रांग पार्टी, जैसे कि आपने भी कहा इस टाइम महाराष्ट्र में स्ट्रांग पार्टियां हैं और आप के पास ऐसी कोई पावर नहीं बची है जिससे आप अपने भी किसी नेता को बचा सके।
तो कहीं ना कहीं आज जिस तरह से देखा जा रहा है कि महाराष्ट्र में अब घमासान इतना बढ़ चुका है कि पार्टियां खुद इसे सुलझा नहीं पा रही हैं, सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटा रही हैं। साक्षी, अगला सवाल यह होगा कि आखिरकार जहां आज सुप्रीम कोर्ट उद्धव ठाकरे की याचिका पर फैसला देने वाला था, लेकिन अब इस बीच शिंदे ने यहाँ पर उद्धव ठाकरे के खिलाफ एक याचिका दर्ज कर दी है। तो कहीं ना कहीं दोनों का यहाँ पर फायदा भी होता हुआ दिखाई दे रहा है और नुकसान भी होता हुआ दिखाई दे रहा है।
जी, जी।
तो सवाल ये है कि आखिरकार यहाँ पर ज्यादा नुकसान किसका होता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि अगर तिरपन विधायकों की हम देखें तो इसमें कहीं ना कहीं ज्यादा विधायक जो है वो शिंदे गुट में शामिल है। हालाँकि है वो शिवसैनिक ही, लेकिन अब बागी हो चुके वो शिंदे गुट में शामिल हो रहे हैं। तो अगर इनके खिलाफ यहाँ पर फैसला सुप्रीम कोर्ट देता है तो कहीं ना कहीं बीजेपी और शिंदे का गठबंधन टूट जाएगा। तो क्या यहाँ पर उद्धव ठाकरे का ज्यादा नुकसान है? क्योंकि देखिए उद्धव ठाकरे के पास अब बचाने के लिए कुछ बचा ही नहीं है, ना पार्षद बचे हैं ना विधायक बचे हैं, और साथ ही अब तो उनके परिवार से भी बगावत देखी जा रही है। तो जानना ये चाहेंगे कि आखिरकार यहाँ पर नुकसान किसका ज्यादा होगा?
देखिए यह भी थोड़ी सी बात कही नहीं जा सकती क्योंकि कहीं ना कहीं उद्धव ठाकरे यहाँ बहुत अच्छा मौका देखने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि उनको भी पता है इस वक्त एकनाथ शिंदे कहीं ना कहीं जहाँ पर उनके लिए मुश्किलें खड़ी हो गई, क्योंकि कुछ ही विधायकों को जो है चुनना है और कई विधायक जो उनका क्या होने वाला है उन विधायकों पर भी डिपेंड करेगा।
हम्म।
पर उद्धव ठाकरे यहाँ सही खेल खेलने की कोशिश कर रहे हैं, तो हो सकता है कि उद्धव ठाकरे की एक जीत हो सके, क्योंकि ऑप्शन बीजेपी के पास भी कुछ नहीं है और अगर उनका गठबंधन एकनाथ शिंदे के साथ टूट गया यहाँ पर तो उद्धव ठाकरे की बड़ी जीत यहाँ पर हो सकती है।
हम्म। जी बिल्कुल, साफ तौर पर कहीं ना कहीं उद्धव ठाकरे को अभी भी पूरी उम्मीद है कि महाराष्ट्र में जो सियासी तख्ता पलट आज से करीब दो महीने पहले देखने को मिला, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद फिर से ऐसा कुछ हो सकता है। इस वक्त सबकी निगाहें हैं सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले पर, जिसके बाद कहीं ना कहीं महाराष्ट्र में एक बार फिर से यहाँ पर सियासी तख्ता पलट हो सकता है। लेकिन यहाँ पर एक छोटा सा सवाल साक्षी ये भी बनता है कि जिस तरह से उद्धव ठाकरे रणनीति बना रहे हैं, लेकिन आखिरकार क्या कुछ वजह है कि अपने परिवार में ही बगावती तेवर को वो रोक नहीं पा रहे हैं? पहले स्मिता ठाकरे और उसके बाद हमने जिस तरह से देखा निहार ठाकरे भी शिंदे से मुलाकात कर रहे हैं, तो क्या वाकई में अब उद्धव ठाकरे की छवि न केवल पार्टी, न केवल महाराष्ट्र की जनता, बल्कि उनके परिवार की बीच भी वो छवि खराब हो चुकी है?
जी। बिल्कुल, जो देखिए जिस चीज से शिव, शिव एकनाथ शिंदे की मैं बात करूँगी, वो पहले ही कहकर इस पार्टी से बगावत करे थे और उसके बाद उन्होंने जो है अपना नया दल बनाया और फिर बीजेपी के साथ जिस तरह से उन्होंने अपनी सरकार बनाई है, तो एकनाथ शिंदे जो बात कह रहे थे वो चीजें शिवसेना में उद्धव ठाकरे के भतीजे हों या जो भी जिस जिस जो उनको अब बगावत देने की कोशिश कर रहे हैं, दे चुके हैं विधायक, उन सबको ये समझ आ चुकी है कि एकनाथ शिंदे काफी सही जो है वजह से यहाँ से यहाँ से छोड़कर गए या बगावत की।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अब धीरे धीरे वो चीजें सबको समझ आ रही हैं। और उद्धव ठाकरे की बात बताएं कि उद्धव ठाकरे ऐसी क्या वजह रह रही है कि उद्धव ठाकरे के साथ सब बगावत करने की सोच रहे हैं या उनको छोड़कर उनका परिवार भी अब उनके साथ बगावत कर रहा है और दूसरी पार्टी के साथ या दूसरी सत्ता के साथ मिलकर जा रहा है। तो वो यही वजह है कि कहीं ना कहीं जिस तरह से हिंदुत्व को लेकर या बाला साहेब के वादे को लेकर बात हो रही थी, वो शायद उद्धव ठाकरे नहीं पूरा कर पा रहे, कह रहे हैं पूरा नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन ये चीजें बाकी सबको तो दिखाई दे रही हैं, हालांकि उद्धव ठाकरे को नहीं दिखाई दे रही हो पर उनके भतीजे को दिखाई दी और वो वहां से जो है बगावत करके अब देखिए किस तरह से उन्होंने एकनाथ शिंदे का साथ दिया।
तो साक्षी देखिए जिस तरह से यहाँ पर उद्धव ठाकरे के साथ इतना कुछ हो रहा है, उनके परिवार में बगावती तेवर देखे जा रहे हैं लगातार, शिंदे उन पर लगातार हमला कर रहे हैं, लेकिन इस बीच उद्धव ठाकरे को एक बड़ा झटका लगा है। जिस तरह से उनके सबसे ज्यादा अपने शिवसेना को मजबूत रखने वाले संजय राउत जिस तरह से मनी लॉन्ड्रिंग केस में गिरफ्तार हो चुके हैं, ईडी ने उन्हें हिरासत में ले लिया है, तो जो उद्धव ठाकरे कहीं ना कहीं राउत के भरोसे मजबूत हो रहे थे, अब जिस तरह से यहाँ पर राउत का भी साथ छूट गया है, तो आखिरकार इसका क्या असर शिवसेना पर और उद्धव ठाकरे पर यहाँ पर पड़ सकता है? साक्षी।
बिल्कुल देखिए, उद्धव ठाकरे पर बहुत बड़ा फर्क पड़ेगा जिस तरह से संजय राउत को हिरासत में लिया गया। लेकिन सबसे पहले ये चीज बताएंगे कि जब तक उद्धव ठाकरे की सत्ता थी तो संजय राउत अपने ही केस में नहीं फंस रहे थे और आपको मैं बताऊं कि कोई ईडी की जांच नहीं या उन पर कोई जांच नहीं, कोई पड़ताल नहीं, कुछ नहीं। लेकिन अब आप देखिए दूसरे की सत्ता है तो शायद इस वजह से जो आपके काले चिट्ठे हैं वो सामने आ रहे हैं और संजय राउत के वही काले चिट्ठे अब सामने आ रहे हैं और वही चीजें निकलकर सामने आ रही है। लेकिन इससे दिक्कतें क्या होने वाली है वो शिवसेना को होंगी, शिवसेना की छवि, क्योंकि संजय राउत कोई छोटे मोटे मंत्री नहीं बल्कि उद्धव ठाकरे के संकट मोचक कहलाए जाते हैं। संजय राउत जो है एक तरीके से उद्धव ठाकरे की आवाज थे। उद्धव ठाकरे को कुछ भी बोलना हो या फिर वो कुछ बात ना कह पाए तो सिर्फ संजय राउत ही कहते थे और एक तरीके से पूरी जो जुबान है संजय उद्धव ठाकरे की वो संजय राउत ने ही बोली है। तो इस वक्त आप खुद ही अंदाजा लगा सकते हैं शिवसेना पर कितना बड़ा असर पड़ेगा संजय राउत की जेल होने का।
कहीं ना कहीं साफ तौर पर काफी बड़ा असर यहाँ पर पड़ सकता है उद्धव ठाकरे पर, जिस तरह से लगातार यहाँ पर देखा जा रहा है। कहीं ना कहीं साफ तौर पर देखा जा रहा है कि जो नाराजगी अब तक शिवसेना के विधायकों में थी, महाराष्ट्र की जनता में थी, कहीं ना कहीं शिंदे जो संदेश यहाँ पर देना चाहते थे वो अब उद्धव ठाकरे के परिवार तक भी पहुंच गया है। और यही वजह है कि उद्धव ठाकरे का परिवार उनके खिलाफ जाकर शिंदे से मुलाकात कर रहा है। तो कहीं ना कहीं बाला साहेब ठाकरे से विरासत में मिली शिवसेना तो उद्धव ठाकरे के हाथ से निकल ही गई और जल्द ही उनका परिवार भी शायद उनसे अलग हो सकता है। सवाल ये उठ रहा है कि आखिरकार सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद क्या बड़ा तख्ता पलट होता है? क्या उद्धव ठाकरे एक बार फिर से महाराष्ट्र की सत्ता में वापसी करेंगे या फिर शिवसेना ही नहीं बल्कि अपने परिवार से भी हाथ धो बैठेंगे? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिएगा। ऐसे ही तमाम अपडेट से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए next9life। नमस्कार।